नमस्कार, मैं हूं astro vastu expert Savvy Singh, an astrologer, numerologist and vastu consultant. और 1 सितंबर 2024 रविवार यानी कि संडे का दिन है और आपके राशिफल के साथ हम आज आ गए हैं। राशिफल आपके लिए जानना बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है कि पूरा दिन आपका किस तरीके से रहने वाला है, लेकिन राशिफल के साथ साथ कुछ खास टिप्स भी हैं जो हम आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाले हैं। सबसे पहले उन लोगों का जिनका आज के दिन जन्मदिन है, तो आप सभी को आपके जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। आप लोगों के लिए स्पेशली एक बर्थडे टिप जो है आज की वीडियो में हम शेयर करेंगे, तो उस बर्थडे टिप को भी ज़रूर सुनिएगा। और इसी के साथ साथ एक खास समस्या का समाधान भी हम आज की वीडियो में लेकर आए हैं। समस्या क्या है? अगर बार बार आपको अपने आसपास नेगेटिविटी महसूस होती है, नकारात्मक ऊर्जा आपको अपने पास महसूस होती है, आपका मन हमेशा अशांत रहता है, तो भले आपकी कोई भी राशि क्यों ना हो, एक जेनेरिक रेमेडी जो आप इस चीज को दूर करने के लिए, ऐसी समस्या से बाहर निकलने के लिए कर सकते हैं, वो क्या रहने वाली है आज की इस वीडियो में हम वो भी बताएंगे। सबसे पहले जिनका जन्मदिन है उनको ज़्यादा वेट नहीं करवाते हैं। आपका बर्थडे है आज, तो आपकी बात हम सबसे पहले कर लेते हैं। बर्थडे टिप क्या रहने वाला है उन लोगों के लिए जिनका जन्मदिन 1 सितंबर 2024 को होता है। फर्स्ट सितंबर के अनुसार अगर हम बात करते हैं तो आपका मूलांक 1 बनता है और 2024 के साल के अनुसार अगर हम बात करते हैं तो इस साल स्पेसिफिकली आपका भाग्यांक जो है वो 9 अंक बनता है। 1 और 9 का जो कॉम्बिनेशन होता है, सूर्य जो कि राजा ग्रह माना गया है और साथ में 9 अंक जो कि मंगल ग्रह माना गया है, जो कि एक सेनापति है, तो सूर्य और मंगल का ये कॉम्बिनेशन बहुत ही बेहतरीन होता है। ऐसे में बर्थडे टिप के तौर पे आज के दिन आपको तांबे का एक लोटा लेना है, यानी कि कॉपर से बना हुआ एक लोटा लेना है, उसमें चावल डालना है और साथ के साथ थोड़ा सा गुड़, ये दोनों चीजें डालकर इस लोटे को आपको किसी भी निर्धनी या जरूरतमंद व्यक्ति को कुछ दान दक्षिणा के साथ दान दे देना चाहिए। इस प्रकार से अगर आप ये रेमेडी करते हैं तो आपका आज का ये जो दिन होता है और साथ के साथ पूरा साल जो रहने वाला है आपके लिए, वो और भी ज्यादा शुभता से भर जाता है। राशिफल की अगर हम बात शुरू करते हैं, सबसे पहले मेष राशि की बात करते हैं। आप लोगों के लिए कैसा रहने वाला है आज का दिन? मेहनत करेंगे तो सफलता आपको अवश्य हाथ लगेगी। स्वास्थ्य के लिहाज से आज का दिन सामान्य रहने वाला है, कोई खास चुनौतियां आपको नहीं सामना करना पड़ेगा स्वास्थ्य के लिहाज से। धन निवेश अगर करना चाहते हैं तो आज क्या ये जो दिन है आपके लिए वो बहुत ही उत्तम है, बहुत ही अच्छा है। आज के दिन आप किसी भी प्रॉपर्टी में या किसी भी प्रकार की इन्वेस्टमेंट जो है वो कर सकते हैं।
शुभ अंक आपके लिए रहने वाला है नंबर एक और शुभ रंग आपके लिए रहने वाला है क्रीम कलर। अगली हम बात करते हैं वृष राशि यानी कि टॉरस की। धन का लेन देन चाहें अगर आज के दिन तो आप कर सकते हैं। कोई खास महत्वपूर्ण अगर कार्य आज के दिन आप धन से जुड़ा हुआ करना चाहते हैं तो वो आप कर सकते हैं। आज की गई मेहनत आपको अवश्य सफलता के और ज्यादा नजदीक जो है वो ले जाएगी। पैतृक संपत्ति से जुड़ा हुआ अगर कोई कार्य था, कोई केस था जो फंसा हुआ था, तो हो सकता है उसमें आपको कहीं ना कहीं कुछ एक फेवरेबल मूवमेंट जो है वो दिखती हुई मिल सकती है। शुभ अंक की अगर हम बात करते हैं तो वो है पांच और शुभ रंग आपके लिए रहने वाला है गुलाबी यानी कि पिंक कलर। मिथुन राशि की बात करते हैं यानी कि जेमिनाई के लिए एक सितंबर का दिन कैसा रहने वाला है। मित्रों के साथ हर बात साझा आज के दिन ना करें। आप उनसे कोई क्लोज बात करेंगे, हो सकता है वो दस लोगों को और जाके आपका ये जो भेद है वो उनके सामने खोल दे, तो इसीलिए सोच समझ के अपनी कोई भी निजी बात जो है वो आपको दूसरों से साझा करनी है। रुका हुआ धन, उसकी प्राप्ति आज के दिन आपको हो सकती है। बहुत टाइम से अगर वेट कर रहे थे, कहीं पैसा फंसा हुआ था, वो पैसा आज आ सकता है या उससे जुड़ी हुई कोई अच्छी खबर जो है वो आज आपको मिल सकती है। विवादों में आज के दिन खुद को उलझाने से बचे, क्योंकि आज के दिन अगर विवादों में उलझे तो ये केस बहुत ही लंबा खिंच सकता है। तो ऐसे किसी भी परिस्थिति में खुद को पाते हैं तो अपना बचाव खुद करें। शुभ अंक की बात करते हैं तो आपके लिए रहने वाला है शुभ अंक नंबर दो और शुभ रंग आपके लिए रहने वाला है जामुनी यानी कि पर्पल कलर। कर्क राशि की बात अगर हम करते हैं, कैंसेरियंस की बात अगर हम करते हैं, रुका हुआ काम आज के दिन आपका पूरा हो सकता है। संतान सुख में थोड़ी सी देरी का सामना आपको करना पड़ सकता है। संतान के लिए अगर प्रयास कर रहे थे तो थोड़ा सा विलंब आपको आज के दिन उसका सामना करना पड़ सकता है, या संतान से जुड़ी हुई अगर कोई खबर आप जानना चाहते थे तो उसमें भी थोड़ा सा जो प्रयास है, जो विलंब है वो थोड़ा सा बढ़ सकता है आज के दिन। धन का लेन देन आज के दिन आप अवश्य कर सकते हैं। शुभ अंक की बात करें तो वो रहेगा आठ और शुभ रंग आपके लिए आज के दिन रहने वाला है व्हाइट यानी कि सफेद रंग। सिंह राशि की अगर हम बात करते हैं, लियोस की अगर हम बात करते हैं तो व्यापार से जुड़ी हुई यात्रा पे आज के दिन आप जा सकते हैं। इस तरीके का कोई प्रपोजल आपके सामने आ सकता है। रिश्तेदारों से संबंधों में थोड़ी सी मधुरता बनाने का आपको प्रयास करना चाहिए। किसी न किसी प्रकार से विवाद छिड़ सकता है, लेकिन अपने आप को काम रखेंगे तो इस विवाद का सामना आप बेहतर तरीके से कर सकेंगे। क्रोध से खुद को बचाकर चलें तो आपका जो नुकसान है वो कहीं ना कहीं बच सकता है, वरना भारी नुकसान होने की संभावना बन सकती है, तो इसका ध्यान आपको रखना चाहिए। शुभ अंक की बात करें तो वो रहेगा अंक तीन, शुभ रंग की बात करें तो वो रहेगा भूरा यानी कि ब्राउन कलर। कन्या राशि की बात करते हैं यानी कि वर्गो के लिए किस तरीके का ये दिन रहने वाला है आज का। माता के स्वास्थ्य का आज के दिन थोड़ा सा ध्यान आपको रखने का प्रयास करना चाहिए। अगर उनके स्वास्थ्य में किसी भी प्रकार का उतार चढ़ाव आपको लगता है तो इमीडिएटली आपको डॉक्टर को जो है वो कंसल्ट जरूर करना चाहिए। नौकरी में बदलाव की संभावना है, इस तरीके की अपॉर्चुनिटी या कोई प्रपोजल जो है वो आपको मिल सकता है। अगर आप लोग वीजा के लिए अप्लाई कर रखा था आपने तो वहां से कोई अच्छा संकेत जो है वो आपको आज के दिन मिल सकता है।
शुभ अंक की अगर हम बात करें तो वो रहेगा छह, शुभ रंग की अगर हम बात करें तो वो रहेगा लाल यानी कि रेड कलर। तुला राशि की बात करते हैं, लिब्रा की बात करते हैं। काम में अड़चने आ सकती हैं आज के दिन। थोड़ा सा अगर कोई काम करने का प्रयास कर रहे थे उसमें थोड़ा सा विलंब का सामना आपको करना पड़ सकता है। गाड़ी सावधानी से चलाने का आज के दिन आपको प्रयास करना है। गाड़ी या कोई भी वाहन जो है उसे सावधानी से चलाइएगा। जल्दबाजी से बचेंगे तो नुकसान से बच जाएंगे, तो इसीलिए हड़बड़ी में कोई भी कार्य जो है या हड़बड़ी में कोई भी निर्णय जो है आज के दिन लेने से आपको बचना चाहिए। शुभ अंक की बात करें तो वो रहेगा एक, शुभ रंग की अगर हम बात करते हैं तो वो रहेगा पीला यानी कि येलो कलर। वृश्चिक राशि यानी कि स्कॉर्पियंस की अगर हम बात करते हैं तो मन को अगर अपने कार्यों में लगाएंगे, अगर फोकस से कोई कार्य करेंगे तो फिर उसका जो रिजल्ट है वो आपको अच्छा मिलेगा। जिस प्रकार की उम्मीद आप रिजल्ट से रखते हैं उस प्रकार का फेवरेबल रिजल्ट आपको मिल सकता है। कोर्ट के मामले लटक सकते हैं, ज्यादा देर, ज्यादा विलंब हो सकता है उन कार्यों में। शत्रुओं से बचकर रहने का आपको इस समय के दौरान प्रयास करना चाहिए। शुभ रंग की अगर हम बात करें तो वो रहेगा पीला यानी कि येलो और शुभ अंक की अगर हम बात करें तो वो रहेगा आठ नंबर। धनु राशि यानी कि सैजिटेरियस की बात करते हैं। शिक्षा प्रतियोगिता से कुछ परेशानी आज के दिन हो सकती है। अगर आप कोई भी ऐसे एग्जामिनेशन में बैठ रहे हैं या कोई भी ऐसे एग्जामिनेशन की प्रेपरेशन कर रहे हैं तो उसमें किसी न किसी प्रकार की डिफिकल्टी का सामना आपको आज के दिन करना पड़ सकता है। जीवन साथी के स्वास्थ्य की वजह से आज के दिन आप थोड़े से चिंतित जो हैं वो रह सकते हैं। विदेश जाने के योग या विदेश जाने का एक अवसर आपको आज के दिन जरूर प्राप्त हो सकता है। शुभ अंक की बात करें तो वो रहेगा छह, शुभ रंग की बात करें तो वो रहेगा ब्लैक यानी कि काला रंग। मकर राशि केप्रिकॉन की बात करते हैं तो बिगड़े हुए कार्य बन, बन सकते हैं आज के दिन। सहनशीलता आपको थोड़ी सी बनाए रखने का प्रयास करना चाहिए। बाहर का खाना खाने से परहेज करिएगा वरना आपकी हेल्थ में कुछ इश्यूज आपको उसका सामना करना पड़ सकता है। जीवन साथी को सम्मान देंगे तो सम्मान मिलेगा। रिस्पेक्टफुली अगर उनसे भी बात करेंगे, उनके साथ अगर कोई भी मिसकम्युनिकेशन हो रही है तो बैठकर सुलझाने का प्रयास करेंगे तो रिश्ते में और मजबूती जो है वो आएगी। शुभ अंक की बात करें तो वो रहेगा सात, शुभ रंग की बात करें तो वो रहेगा जामुनी यानी कि पर्पल कलर। कुंभ राशि यानी कि एक्वेरियस की बात करते हैं। गाड़ी आज के दिन ध्यान से चलाने का आपको प्रयास करना चाहिए। पैसों के मामले में थोड़ा सा सतर्क रहना है आपको आज के दिन। झूठा विवाद या झूठा वादा किसी से भी ना करें क्योंकि उसकी वजह से विवाद हो सकता है, तो झूठा वादा करने से आज के दिन आपको बचना है किसी से भी। शुभ अंक की बात करें तो वो रहेगा छह, शुभ रंग की बात करें तो वो रहेगा संतरी यानी कि ऑरेंज कलर। आखिरी राशि मीन राशि की बारी आ गई है। नए वाहन के योग आज के दिन आपके लिए बन रहे हैं बहुत शुभता से। धार्मिक यात्रा पर जा सकते हैं आज के दिन आप। बेवजह किसी से झगड़ने का प्रयास ना करें तो झगड़े से बचने का प्रयास आज के दिन आपको करना चाहिए, उससे आपका मन भी शांत रहेगा और कार्यों में भी विघ्न नहीं आएगी। शुभ अंक की बात करें तो वो रहेगा सात, शुभ रंग की बात करें तो वो रहेगा हरा। तो इस प्रकार सा रहने वाला है राशियों का हाल आज के दिन। राशिफल आपका ये कहता है, आपके सितारे आपके तारे आपके बारे में हमें ये बताते हैं। लेकिन इसी के साथ वीडियो की शुरुआत में हमने आपको बताया था कि एक खास समस्या जिसका सामना आपको बार-बार करना पड़ रहा है अपनी लाइफ में, इरिस्पेक्टिव कि आपकी कौन सी राशि है, कौन सा एक उपाय है आपको जो करना चाहिए अगर आपको बार बार लगता है कि आपका मन बहुत अशांत रहता है, मन बेचैन रहता है, नकारात्मक ऊर्जा आपको अपने आसपास हमेशा महसूस होती है, नेगेटिविटी आपको महसूस होती है, तो ऐसे में 1 सितंबर 2024 यानी कि आज के दिन प्रदोष काल के समय में अपने घर के पूजा स्थान पर शुद्ध देसी घी का जो एक दीपक होता है वो आपको ज़रूर प्रज्वलित करना चाहिए और उसके समक्ष थोड़े समय आपको बैठना चाहिए। इस प्रकार से प्रदोष मुहूर्त के समय अगर आप ये विधि करते हैं, ये उपाय आप करते हैं, तो उससे काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जीज जो हैं वो आपके घर में प्रवेश करती हैं और इसी के साथ आपके मन में भी शांति आती है। तो आशा करते हैं आज की जो वीडियो है, आज का जो राशिफल है वो आपको पसंद आया होगा। ऐसे ही नए राशिफल के साथ कल फिर से हम लौट कर आएंगे इसी चैनल पे, तो जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ और आशा करते हैं आपका दिन शुभ रहे। नमस्कार, मैं हूँ astro vastu expert Savvy Singh.